नमस्कार दोस्तों, प्लस पॉइंट के यूट्यूब के वीडियोस में आपका स्वागत है। दोस्तों हमारा नाम है Niket Shah. दोस्तों आपकी स्क्रीन में ये जो लाल कलर के कंपोनेंट्स नजर आ रहे हैं, आपको मालूम है कि ये Capacitor है, लेकिन क्या आपको मालूम है कि कौन से प्रकार का Capacitor है, या कहां पे इसका यूज होता है, या इसके जो ऊपर जो वैल्यू लिखी गई इसका मतलब क्या है? नहीं मालूम है ना? आज के इस वीडियो में एकदम डिटेल में बताने वाला है। जिनको मालूम है बहुत अच्छी बात है, अंत तक जरूर देखेगा क्योंकि उसमें भी बहुत सारी चीजें आपको नहीं मालूम पड़ेगी, और जिनको नहीं मालूम है उनके लिए तो अंत तक जरूर देखेगा। पसंद आएगा ना तो बिल्कुल अपने दोस्तों के साथ में Share करना ना भूलिए। और अगर आप नए हैं चैनल के ऊपर तो Subscribe का बटन दबा के बेल का आइकॉन दबा दीजिए ताकि हमारे जो भी नए वीडियोस आएगा उसका नोटिफिकेशन आपको जल्द से जल्द मिल जाए। तो चलिए अभी शुरुआत करते हैं। सबसे पहले ये जो कंपोनेंट आपकी स्क्रीन में नजर आ रहा है, मैंने जैसे बताया कि ये Capacitor है, लेकिन इस वीडियो में हमें मालूम पड़ेगा कि ये कौन से प्रकार का Capacitor है, इसका इस्तेमाल कहां पे होता है, इसके प्रकार कितने हैं और इसकी जो वैल्यू है उसको रीड कैसे करें। इतनी सारी चीजें आपको इस वीडियो में जानकारी मिल जाएगी। सबसे पहले जिन लोगों को मालूम है, जिन लोगों ने कमेंट में जवाब दिया है कि कौन सा Capacitor है, उनको बता दूं ये पॉलीप्रोपिलीन Capacitor है। कौन सा है? पॉलीप्रोपिलीन। हालांकि सबसे पहले मैं इसको बता दूं इसका इस्तेमाल कहां कहां पे होता है, यानी कि वेयर it is used. तो इसका इस्तेमाल आप बैटरी चार्जर में देख लो, आपके मोबाइल की चार्जर में भी ऐसे लाल कलर का आपको कंपोनेंट नजर आएगा। या फैन का जो रेगुलेटर्स रहता है ना आजकल नए वाले, उसमें भी आपको नजर आएगा, तीन चार पाँच छः भी रहता है। फिर आपका जो मॉस्किटो बैट रहता है, मच्छर मारने का जो बैट रहता है ना रैकेट वाला, उसमें भी रहता है। आपका सी एफ एल बल्ब रहेगा या एल ई डी बल्ब रहेगा, मोस्ट प्रोबेबली एल ई डी बल्ब में ये रहता ही है। ठीक है, तो इतनी सारी जगह पे इसका इस्तेमाल किया जाता है, यानी कि बहुत ही कॉमन एप्लीकेशंस के लिए आजकल हम लोग इस टाइप के कैपेसिटी यानी कि पॉलीप्रोपिलीन का यूज करते हैं। अभी इसके प्रकार कितने हैं, तो जैसे मैंने बताया, एक तो आपको प्रकार मालूम पड़ गया पॉलीप्रोपिलीन, ये जो आपको सामने स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है ना, इसमें भी अलग-अलग प्रकार है। अगर ध्यान से देखोगे ना तो यहाँ पे सी बी बी लिखा है, यहाँ पे ये लिखा हुआ है, यहाँ पे अलग लिखा है, यहाँ पे कुछ अलग लिखा है, इससे हमें प्रकार की मालूम पड़ती है। लेकिन सबसे पहले प्रकार की बात करें तो इतने सारे प्रकार है। पॉलीप्रोपिलीन है, पॉलिस्टर है, पॉलीनेप्थल है, पॉलीसल्फाइड है, पॉलीकार्बोनाइट है, वैसे बहुत सारे अलग-अलग प्रकार है और हर एक का कुछ एब्रीविएशन है। एब्रीविएशन यानी उसको पहचानने का तरीका। पीपी यानी पॉलीप्रोपिलीन, पीईटी यानी पॉलिस्टर है, फिर वैसे ही पी एन का मतलब ये होता है, पी एस का मतलब होता है ये, पी सी का मतलब होता है पॉलीकार्बोनेट। तो वैसे अलग-अलग एब्रीविएशन से भी उसको पहचाना जाता है। हालांकि एब्रीविएशन आपको नहीं समझना है, मेन तो हमें समझना है कि इसको हम लोग पहचाने कैसे कि Capacitor कौन सा है, करेक्ट। तो उसके ऊपर आपको एक वैल्यू लिखी रहती है, जैसे आपको यहाँ पर दिख रहा है सी एल ट्वेंटी वन, यहाँ पे लिखा है एम ई एफ लिखा हुआ है, यहाँ पे लिखा है सी बी बी, ज्यादातर हमारे इसमें दो ही प्रकार के Capacitor यूज होता है, एक पॉलिस्टर और पॉलीप्रोपोलिन। ठीक है, तो सीएल जो रहता है ना वो पॉलिस्टर का प्रकार है। वैसे एम ई एफ जो लिखा हुआ रहता है या एम ई आर जो लिखा हुआ रहता है वो दोनों ही Capacitor पॉलिस्टर ही रहते हैं। तो ये दोनों कौन सा है, पॉलिस्टर है। देखो एम ई आर लिखा हुआ रहेगा या एम ई एफ लिखा हुआ रहेगा या सी एल लिखा हुआ रहेगा तो पॉलिस्टर। जहां पे आपके एलईडी बल्ब में ज्यादातर केसेस में सी बी बी लिखा हुआ रहता है या एम पी आर लिखा हुआ रहता है, यह है पॉलीप्रोपोनेट Capacitor. समझ में आ रही है बात? तो इससे आप उसका फर्क अंतर समझ सकते हो कि पॉलिस्टर और पॉलीप्रोपोनेट में क्या लिखा हुआ था। जनरली हम लोग को सी बी बी ही यूज होता है, वो है पॉलीप्रोपोलिन। क्लियर है इतना? चलिए आगे बढ़ते हैं। अभी हम लोग को ये देखना है कि इसकी जो वैल्यू है, हम लोग ने पहला हमें अक्षर मालूम पड़ गया है, चलो ये सी बी बी यानी पॉलीप्रोपिलीन है, लेकिन इसका मतलब क्या है इसको भी एकदम डिटेल में समझना है, तभी तो हमें एग्जैक्ट कहाँ पे लगाना है या कितना वैल्यू का लगाना है समझ में आएगा, करेक्ट। उसको जानने से पहले जानकारी के लिए बता दूं, हम लोग ने बहुत सारे Online Courses चालू कर दिए, जैसे Electronics हो गया, Electrical हो गया, मोटर रिवाइंडिंग हो गया, सोलर हो गया, Mobile Repairing, Laptop Repairing, Computer Hardware, two D Animation, three D Animation, programming के भी बहुत सारे हैं, even robotics, AutoCAD, two D Animation, three D Animation, node MCU, Raspberry Pi, AutoCAD, बहुत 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 सारे अनगिनत, सी सी एन एल, लिनक्स, और जल्द ही हम लोग एसी रिपेयरिंग का भी कोर्स चालू करने वाले हैं। तो ये सब कोर्सेज अगर आपको करना है ना तो मोबाइल में एक ऐप डाउनलोड करना है। ऐप का नाम है PlusPointTraining. ये आपको गूगल प्ले स्टोर से मिल जाएगा ऐप। ज़्यादा जानकारी चाहिए ना तो ये मेरा WhatsApp नंबर है, इस पर मुझे केवल हाई का मैसेज डाल दीजिए तो मैं सारी जानकारी आपको WhatsApp के माध्यम से भिजवा दूंगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। How to read the value, यानी कि हम लोग ने जो Capacitor देखा उसकी वैल्यू को कैसे रीड करें। एग्जाम्पल के तौर पे आपको यहाँ पे नजर आ रही है ये एम ई एफ है, यानी पॉलिस्टर है, इसके नीचे four seven four K two five zero. तो ये जो आखिरी अक्षर है टू फाइव जीरो, उसका मतलब है ये मैक्सिमम वोल्टेज कितना ये बैर कर सकता है। याद रखें कि आपके घर पे जो आता है दो सौ चालीस वोल्ट आता है, तो दो सौ पचास मैक्सिमम वोल्ट, जैसे आपके अप्लायंसेस जो भी है उसके अनुसार रहता है, तो दो सौ पचास वोल्ट मैक्सिमम वैल्यू है इसका, मैक्सिमम इतना झेल सकता है, उसका मतलब ये हुआ। इसके अलावा आपको जो के दिख रहा है ना, के, ये दो सौ पचास का आगे के दिख रहा है, ये है उसका टॉलरेंस। टॉलरेंस का मतलब क्या है पहले वो समझ लेते हैं, उसके बाद में फोर सेवन फोर को समझते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले मैक्सिमम वैल्यू आपको समझ में आया ना। अभी मैं आपको बताता हूँ के जो है टॉलरेंस है, तो उस के की जगह पे कभी कोई एफ लिखा हुआ रहता है, कभी जी लिखा हुआ रहता है, कभी जे रहता है, कभी के रहता है, एम, जेड, तो उसका मतलब है टॉलरेंस। ये एफ रहेगा तो वन परसेंट, जी रहेगा तो टू परसेंट, जे रहेगा तो फाइव परसेंट, के रहेगा तो टेन परसेंट, एम रहेगा तो ट्वेंटी परसेंट और जेड रहेगा तो eighty two plus eighty minus twenty percent. Tolerance का मतलब मैं समझा देता हूँ। मान लो किसी भी कंपोनेंट की वैल्यू है सौ, अगर उस कंपोनेंट में लिखा हुआ एफ, उसके अंदर वही एक टका उसकी वैल्यू आगे पीछे हो सकती है, यानी कि 99 हो सकती है या 101 हो सकती है। अगर मैं के लिखा हुआ रहेगा ना तो 10 टका, यानी कि अगर उसकी वैल्यू 100 लिखी हुई है तो उसकी वैल्यू हो सकती है कि 90 है या 110 हो सकती है, 90 से 110 के बीच में कुछ भी हो सकती है ऐसा। अगर Z लिखा हुआ रहेगा तो प्लस में 80%, यानी कि अगर बहुत ही रेयर केस में Z आपको दिखाई देगा, अगर 100 की वैल्यू है तो वो 180 तक जा सकता है, माइनस में आपका 80 तक जा सकता है। तो इस तरह से उसका टॉलरेंस से हमें मालूम पड़ता है। तो टॉलरेंस हम लोग ज़्यादातर जो है एफ, जी और जे, के उससे में ही यूज़ करते हैं। एम और जेड बहुत कम इसको आपको इस्तेमाल देखने मिलेगा, ज़्यादातर एफ और जे में ही हमारा काम हो जाता है, 1 से लेकर 5%, यानी कि वैल्यू थोड़ा सा आगे पीछे कितना हो सकता है उसका वैल्यू यहाँ पे दिखा रहा है। टॉलरेंस मतलब समझ में आया? चले अभी मैं बात करता हूँ ये जो 474 लिखा है ना उसका मतलब क्या है। ये तो उसका मॉडल नंबर हो गया, इससे हमें समझ में आ गया कि भाई पॉलीप्रोपिलीन है या पॉलिस्टर है। इससे हमें मालूम पड़ेगा कि मैक्सिमम वोल्टेज ये कितना बेयर कर सकता है, ये हमें समझ में आ गया, टॉलरेंस है, और ये उसकी मेन वैल्यू है। इसको बोलते हैं कैपेसिटेंस। क्या है? कैपेसिटेंस। इसको कैलकुलेशंस रहता है, यस। तो उसके कैलकुलेशन समझते हैं। मान लो कि यहाँ पे 105 लिखा हुआ है, 105 जे ऐसा लिखा हुआ है। जे का मतलब है जो प्लस और माइनस, जो यहाँ पे देखो जे का मतलब क्या है, प्लस और माइनस 5%। तो आपका पाँच टका चार सौ वोल्ट मैक्सिमम है, और 105 का मतलब होता है मान लो कोड 105, तो उसकी वैल्यू हमें ढूंढनी पड़ती है। कैसे? 105 में से पहला जो 10 है ना वो ले लिया, पहले दो अक्षर कौन सा है, 10 है, 10 ले लिया, इंटू 10 कर देने का, जो भी वैल्यू रहेगी इंटू 10 कर देने का, और जो दूसरा अक्षर है 5 उसके उसके ऊपर रेस टू कर देने का 5। समझ में आ रही बात? और इसको मल्टीप्लाई करोगे तो आपको वैल्यू कैल्सी में देख लेना, इतने ही वैल्यू आपको मिलेगा। ये है हमारे लिए पिकोफेराइड, यानी कि 10 लाख पिकोफेराइड इसकी वैल्यू हो गई। अगर इसको नैनोफेराइड में कन्वर्ट करना है तो 10 लाख पिकोफेराइड डिवाइड बाई 1000 कर देने का, तो उसकी जो भी वैल्यू मिलेगी वो आपको नैनोफेराइड में मिलेगी, यानी कि 1000 नैनोफेराइड। इसको माइक्रोफेराइड में अगर कन्वर्ट करना है तो इसको भी डिवाइड बाई 1000 करने का, तो ये हो जाएगा 1 माइक्रोफेराइड। अगर 1000 डिवाइड बाई 1000 करेंगे तो एक ही बचेगा, इसको लेके 1 माइक्रोफेराइड। तो इसकी जो वैल्यू हो गई यह है 1 माइक्रोफेराइड की। अगर पिकोफेराइड में बात करें तो 10 लाख पिकोफेराइड है। समझ में आ रही बात? तो इस तरीके से इसका जो है कैलकुलेशंस कहता है। कोई भी कंपोनेंट रहेगा ना आपको Capacitor के अंदर, अगर आपके पास इस टाइप का Capacitor है, इसी तरीके से वैल्यू आपके निकलेगी। तो आप जब भी बाजार में लेने जाओगे तो ये कोड से आपको कैलकुलेशन समझ में आना चाहिए। समझ में आ रही है बात? तो देख लेना ये वीडियो को दोबारा एक बार, तो समझ में आएगा और डिटेल में। ये जो मैंने कैलकुलेशंस बताए बहुत ही आसान है, बहुत ही सिंपल है। अगर आपको नेक्स्ट वीडियो चाहिए ना तो ये जो मैंने आपको बताया पॉलीप्रोपिलीन कैपेसिटर्स है, वो हमारे एलईडी बल्ब में यूज होता है। तो आपको ये देखना है कि भाई 7 वैट का है या 9 वैट का है, 12 वैट, 15 वैट, अठारह वैट, ऐसे अलग अलग वैट्स में मिलते हैं। तो कौन से बल्ब में कितने वैल्यू का पॉलीप्रोपिलीन Capacitor बैठता है, ये अगर आपको देखना है ना तो अगला वीडियो मैं जरूर बनाऊंगा। आप कमेंट में लिख देना तो ही मैं अगला वीडियो बनाऊंगा इसके ऊपर, ठीक है। तो I hope कि दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आया रहेगा। याद रखिएगा अगर आपको Online Courses करना है ना तो हमारा ऐप का नाम है PlusPointTraining, ये आपको गूगल प्ले स्टोर पे मिल जाएगा। अधिक जानकारी के लिए मेरा WhatsApp नंबर है, इस पे मुझे हाई का मैसेज डाल दीजिए, मैं पूरी जानकारी आपको WhatsApp के माध्यम से भिजवा दूंगा। I hope कि दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आया रहेगा। पसंद आए तो लाइक और Share करना ना भूलिए अपने दोस्तों के साथ में। अगर आप नए हैं चैनल के ऊपर तो Subscribe का बटन दबा के बेल का आइकॉन दबा दीजिए, ताकि हमारे जो भी नए वीडियोस आएगा उसका नोटिफिकेशन आपको जल्द से जल्द मिल जाए। चलिए इस वीडियो में इतना ही। Thanks for listening.